आपके अपने चैनल द pragmatic classes में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुदेशक योग्यता परीक्षा जो कल होने वाली है पटना में पंद्रह केंद्र बनाए गए हैं, तो आपको क्या-क्या लेके जाना है एग्ज़ाम सेंटर पर और एग्ज़ाम कब होगा, पूरा निर्देश देखने के लिए, जानने के लिए आप वीडियो को अंत तक देखिए और लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल से जुड़िए, इसके लिए सब्सक्राइब कर दीजिए। तो एक पाली में दोपहर 12 बजे से 2 बजे तक होगी परीक्षा, आधा घंटा पहले पहुंचना होगा सेंटर। बिहार बोर्ड की ओर से शारीरिक शिक्षा एवं स्वास्थ्य अनुदेशक योग्यता परीक्षा 2019 का आयोजन 16 दिसंबर को होगा। इसके लिए पटना में 15 केंद्र बनाए गए हैं। परीक्षा एक पाली में मात्र दोपहर 12 बजे से 2 बजे के बीच होगी। परीक्षार्थियों को परीक्षा के लिए निर्धारित समय से आधा घंटा पहले सेंटर पर पहुंचना होगा। ओएमआर सीट पर परीक्षार्थियों का नाम, क्रमांक, परीक्षा की तिथि, फोटो मुद्रित रहेगी। परीक्षार्थी को परीक्षा शुरू होने से 10 मिनट पहले तक परीक्षा कक्ष में प्रवेश दिया जाएगा, यानी कि परीक्षार्थियों को ग्यारह बज के पचास मिनट ए एम बजे तक परीक्षा हॉल में प्रवेश कर लेना होगा। परीक्षा भवन में जूता मोजा पहनकर आने पर रोक लगा दी गई है। परीक्षा भवन में पेन के अलावा कुछ भी नहीं ले जाना है। 100 अंकों के बहुविकल्पी प्रश्न होंगे तथा परीक्षा ओएमआर सीट पर ली जाएगी। मैनुअल के अतिरिक्त बायोमेट्रिक से भी हाजिरी ली जाएगी। परीक्षार्थियों को ओएमआर सीट पर वाइटनर, इरेजर, नाखून, ब्लेड, पिन आदि का इस्तेमाल नहीं करने का निर्देश दिया गया है, अन्यथा रिजल्ट अमान्य कर दिया जाएगा। बिहार बोर्ड की ओर से पहली बार परीक्षा केंद्र पर जैमर की व्यवस्था की गई है। परीक्षार्थी ब्लूटूथ एवं इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस का प्रयोग नहीं कर पाएंगे। सीसीटीवी कैमरा एवं वीडियोग्राफी की व्यवस्था जिलाधिकारी द्वारा पटना में की गई है। बिहार बोर्ड ने कहा कि प्रश्न पत्रों की सुरक्षा के लिए व्यक्तिगत रूप से केंद्राधीक्षक जिम्मेदार होंगे। इसके अलावा सभी लोगों को फ़ोन से मोबाइल फ़ोन ले जाने पर भी प्रतिबंध लगाया गया है। तो आप सभी विद्यार्थियों को बेस्ट ऑफ लक जो कल 16 दिसंबर को एग्ज़ाम देने जा रहे हैं। और आप, आपको कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में हमें कमेंट करें। आपका अगर एडमिट कार्ड नहीं डाउनलोड हुआ है तो भी आप कमेंट कर सकते हैं। Thank you, please share this video.